अगर आप भी अपने जीवन में अपार धन चाहते हैं और चाहते हैं कि मां लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर हमेशा बरसती रहे, तो किसी भी सोमवार के दिन दो लौंग और दो इलायची आपको अपने घर में जला देना है। जितनी भी निर्धनता और गरीबी है वह आपके जीवन से दूर हो जाएगी और मां लक्ष्मी की कृपा से आपके पूरे घर में धन धान्य की जो है वृद्धि होगी और कभी भी आपको अपने जीवन में पैसे को लेकर परेशान नहीं होना पड़ेगा। तो देखिए, सोमवार का जो दिन होता है यह देव के देव महादेव का भी है और साथ ही साथ सोमवार का दिन बहुत ही उत्तम होता है। जब भी आप सोमवार के दिन लौंग और इलायची का उपाय करते हैं, देखिए जब भी आप लौंग और इलायची को अपने घर में जलाते हैं तो आपके जीवन की निर्धनता बहुत जल्दी आपके घर से दूर होती है और मां लक्ष्मी आपके घर में वास करती हैं। तो आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे यह छोटा सा उपाय आपको सोमवार के दिन करना है और इस उपाय को करने से बहुत ही जल्दी श्री हरि विष्णु और मां लक्ष्मी की कृपा बरसेगी और आप अपने जीवन में धनवान बनते चले जाएंगे। देखिए, जब हमारे घर में कहीं ना कहीं थोड़ा सा भी वास्तु दोष होता है, कहीं ना कहीं नजर दोष होता है, तो हमारे घर की जितनी भी धन से जुड़ी समस्याएं हैं वह बढ़ जाती हैं, हमारे घर की तरक्की रुक जाती है, लोग अपने जीवन में आसानी से सफलता को प्राप्त नहीं कर पाते हैं और कार्यों में बाधाएं बहुत आती हैं। मतलब जो भी आप काम करेंगे उसमें अड़चन आती है। अगर आपके घर में कहीं ना कहीं वास्तु दोष है। अब देखिए, वास्तु दोष ऐसा नहीं है कि एक एक बार हो गया तो यह जा नहीं सकता। बहुत सारे उपाय भी होते हैं जिनसे आप अपने घर के वास्तु दोष को दूर कर सकते हैं, नजर दोष को दूर कर सकते हैं, नेगेटिव एनर्जी को अपने घर से बाहर कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में ऐसे ही उपाय आपको बताएंगे जिसमें कि आपके घर की नेगेटिव एनर्जी भी दूर हो जाएगी, आपके घर में पॉजिटिव यानी सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा। जितनी भी खराब चीजें होती हैं वो आपके घर से बहुत जल्दी निकल जाती हैं और जैसे ही ये चीजें आपके घर से दूर होती हैं ना, आपके घर में धन की वृद्धि होने लगती है, पैसा आपका बढ़ने लगता है। तो जो लोग कहते हैं कि हमारे पास पैसा है नहीं या हमारे पास पैसा रुकता नहीं है, हमारे पास पैसे की बहुत कमी है, उन्हें तो विशेषकर इलायची और लौंग का उपाय जरूर करना है। चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहला उपाय जो आपको सोमवार के दिन करना है और इस उपाय को करने से आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। जैसे कि बहुत सारे लोग हैं जो कहते हैं कि हमारी विश अभी तक पूरी हुई हो, हमारे जीवन में हमें यह चीज अभी तक नहीं मिली है, हमें हमारे जीवन में इस मनोकामना को पूरा करना है, लेकिन हमारी विश जो है ये पूरी नहीं हो रही है। तो जिन लोगों की विश पूरी नहीं हो रही है, जो लोग चाहते हैं कि उनकी विश बहुत जल्दी पूरी हो जाए, उन्हें यह पहला उपाय करना है सोमवार के दिन। तो देखिए आपको करना क्या है, आपको एक दीपक तैयार करना है शुद्ध देसी घी भर के, और गोल बाती उस दीपक के अंदर आपको लगानी है। अब इस दीपक के अंदर आपको क्या करना है, चुटकी भर काला तिल डालना है, बिल्कुल जरा सा काला तेल डालेंगे और यह दीपक आपको अपने घर के आसपास जहां भी देवों के देव महादेव का मंदिर हो वहां पर जाकर आपको लगाना है। तो देखिए जब भी आप इस उपाय को करते हैं तो महादेव आपकी कितनी भी बड़ी विश क्यों ना हो, कितनी भी बड़ी मनोकामना हो क्यों ना हो, जो लंबे समय से अटकी हुई है, पूरी नहीं हो रही है, बहुत से उपाय कर लिए, व्रत कर लिए, सब कुछ करके देख लिया, एक बार आप सोमवार के दिन है ना किस तरह से करना है यह उपाय देखिए शाम के समय में करना है और इस उपाय को आपको कम से कम चार से पांच सोमवार करना है, लगातार एक एक ही समय पर करना है। कहने का मतलब है शाम के टाइम पर कर रहे हैं तो शाम को ही करना है। इस तरह से जब इस उपाय को आप करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी जो विश बहुत लंबे समय से अटकी थी ना, वो भी विश आपकी पूरी हो जाती है। इस छोटे से उपाय को जब आप सोमवार के दिन करते हैं तो चलिए अब जल्दी से बात कर लेते हैं दूसरे उपाय की। दो लौंग और दो इलायची, हरी इलायची आपको अपने घर में किस जगह पर जलाना है, इस छोटे से उपाय को आपको कैसे करना है और कैसे यह छोटा सा उपाय आपके घर में मां लक्ष्मी का वास करा देगा। कहने का मतलब है मां लक्ष्मी आपके घर में प्रसन्न होती हुई आती हैं और आपके जीवन की निर्धनता को बहुत जल्दी दूर कर देती हैं। तो हमेशा मां लक्ष्मी अपनी कृपा आपके ऊपर बरसाए, आपको यह उपाय जरूर करना चाहिए। तो देखिए दो हरी इलायची आपको लेनी है, एक भी इलायची टूटी हुई ना हो, खंडित ना हो है ना, दो हरी इलायची लेंगे और साथ ही साथ दो फूल वाली लौंग लेनी है, एक छोटा सा कपूर लेना है और आपको इसे किसी मिट्टी के दीपक के अंदर कर लेना है, है ना कोई पीतल का अगर आप आपके पास बर्तन है तो आप उसमें भी कर सकते हैं, वरना मिट्टी का दीपक ले ले, उसके अंदर आपको यह तीनों चीजें रख देनी हैं, दो हरी इलायची, दो फूल वाली लौंग और एक कपूर। अब आपको शाम के समय में सोमवार के दिन इस उपाय को शाम के समय में करना है। शाम के समय में आपको यह तीनों चीजें रखकर जला देना है। कहाँ जलाना है देखिए, आप अपने घर के मंदिर में भी जला सकते हैं, घर की उत्तर दिशा में भी जला सकते हैं, घर के मुख्य दरवाजे पर भी जला सकते हैं। तो ये तीनों ही जगह।
बहुत उत्तम होती है। इस उपाय को करने के लिए इस उपाय को जब आप करते हैं किसी भी सोमवार के दिन कर लेना, आप देखेंगे कि आपके घर से सबसे पहले तो जितनी भी नेगेटिव एनर्जी है, जो नकारात्मक ऊर्जा है, जितनी भी बुरी शक्तियां हैं, वो आपके घर से निकल जाती हैं। कोई नज़र दोष अगर किसी व्यक्ति को लगी है वो दूर हो जाती है। दूसरी चीज़ की आपके घर में पॉजिटिविटी जितनी भी ऊर्जा होती है, अच्छी वाली है ना, सकारात्मक ऊर्जा जिसे हम बोलते हैं, अच्छी चीजें जो होती है वो आपके साथ होने लगती हैं। आपके घर में सकारात्मक पॉजिटिव एनर्जी बढ़ने लगती है और फिर आप जिस काम को करते हैं आपके उस काम में कोई अड़चन नहीं आती है, कोई रुकावट नहीं आती है। क्योंकि बहुत बार जब घर में वास्तु दोष होगा या फिर नजर दोष होगी तो आप देखेंगे कि उस घर के व्यक्ति जिस काम को करते हैं उस काम में अड़चन बहुत आती है और रुकावट बहुत आती है। काम होगा लेकिन कभी-कभी होने के बाद भी खराब हो जाएगा और कभी-कभी हो ही नहीं पाता है, अटक ही जाता है। तो जो लोग कहते हैं कि हमारे काम में बहुत ज्यादा अड़चन आती है, हमारे घर में पता नहीं ऐसा क्या है कि पैसा नहीं रुकता है, है ना, क्योंकि नब्बे पर लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि हमारे घर में पैसा नहीं रुकता, हमारी तिजोरी में पैसा नहीं रुकता, हमारे पर्स में पैसा नहीं रुकता। तो जो लोग बहुत ज़्यादा फिजूल खर्ची से भी परेशान रहते हैं ना, उन्हें भी यह उपाय ज़रूर करना चाहिए। दो हरी इलायची, दो फूल वाली लौंग और एक कपूर को अपने घर में सोमवार के दिन शाम के समय में ज़रूर जलाना चाहिए। तो यह दूसरा उपाय है जो आपको ज़रूर करना है। अब कितने दिन करना है, तो इस उपाय को आप चार सोमवार कर ले हैं ना। अगर सोमवार के सोमवार लगातार करते हैं तो आपके आने वाले समय में कभी भी धन से जुड़ी समस्याएं आती ही नहीं है। जब आप इस उपाय को लगातार करते रहते हैं तो देखिए सप्ताह का सोमवार का दिन है, आप सोचे कि हाँ हमें सोमवार के सोमवार इस उपाय को करना है और करते रहे, फिर आपके जीवन में कभी भी निर्धनता, गरीबी लौट कर नहीं आएगी। तो बहुत ही अचूक उपाय है, सभी को ये उपाय जरूर करना चाहिए। जो लोग भी चाहते हैं कि माँ लक्ष्मी की कृपा हमेशा उनके घर पर बरसती रहे। चलिए जल्दी से बात कर लेते हैं अपने लास्ट उपाय की, जो कि सोमवार के दिन का ही है। देखिए अगर आप चाहते हैं ना कि आपका पैसा निरंतर बढ़े, मतलब हर दिन बढ़े, हर महीने बढ़े, हर साल बढ़े और जैसे जैसे समय गुजरता जाए आप अपने जीवन में धनवान बनते चले जाएं और धन वृद्धि आपके घर में, आपके जीवन में, घर के जितने भी सदस्य हैं उनके जीवन में बहुत तेजी के साथ हो, वो लोग भी आपके साथ साथ धनवान बने। तो आपको करना क्या है, सोमवार के सोमवार एक अक्षत यानी एक चावल का दाना महादेव की शिवलिंग पर आपको चढ़ाना है, एक लोटा जल के साथ। इस उपाय को आप कर लीजिए, इतना धन आपको मिलेगा कि धन आप संभाल नहीं पाएंगे, क्योंकि देवों के देव महादेव की पूजा अर्चना करने से आप ऐसा समझ लीजिए कि जो आपके भाग्य में भी नहीं लिखा हुआ है ना, वो भी आपको मिल जाता है, क्योंकि उनका एक नाम है भोलेनाथ है ना, तो वो इतने भोले हैं कि भक्त की जरा सी पूजा से ही अपने भक्त को सब कुछ दे देते हैं। तो जरूर करें सोमवार के दिन इस छोटे से उपाय को आप सुबह या शाम किसी भी समय कर सकते हैं। लास्ट वाले उपाय को आप देखेंगे कि आपके घर में हमेशा सुख समृद्धि बढ़ेगी, धन की वृद्धि होगी और मां लक्ष्मी की कृपा से आप बहुत जल्दी अपने जीवन में ना इतना धन प्राप्त कर लेंगे कि धन आप संभाल नहीं पाएंगे। तो बहुत अच्छे से उपाय आपको बताने और समझाने का प्रयास किया है। अगर उसके बाद भी आपको कुछ पूछना हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हमेशा की तरह आपको हमारी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना है, जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं, और कमेंट सेक्शन में जयकारा जरूर लगाकर जाइएगा, हर हर महादेव लिख दीजिएगा।